नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel पर, जहां पर मैं आप लोगों से बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक डिस्कस करने वाला हूं। आज हम देखने वाले हैं समिति और आयोगों से रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस जो कि आपकी एग्जाम से रिगार्डिंग बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट और महत्वपूर्ण होंगे। आपकी सभी एग्जाम्स में ये जो टॉपिक है ये पूछा जाता है। यहाँ पर मैंने जो क्वेश्चंस लिए हैं वो बहुत ही ज़्यादा सिलेक्टिवली लिए हैं, ठीक है। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के आपके पहले क्वेश्चन के साथ। पहला क्वेश्चन है, सहकारी बैंकों के मामलों की जांच करने हेतु किस एक समिति का गठन किया गया है? इसका सही आंसर होगा option number C, N S Viswanathan samiti जो है ये सहकारी बैंकों के मामलों की जांच करेगा और उसके ऊपर एक समीक्षा रिपोर्ट देगा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहां पर बन जाएगा एवरीवन। अगला क्वेश्चन है यहां पर, कोविड नाइनटीन वैक्सीन हेतु गठित अधिकारी पैनल जो है ये किस एक समिति का गठन किया गया है? ये जो पैनल है ये क्या करेगा? ये कोविड नाइनटीन की जो वैक्सीन है उसकी उपलब्धता और उसके बारे में जो कुछ इंफॉर्मेशंस जो है वो यहाँ पर सुनिश्चित करेगा और उसके रिगार्डिंग एक रिपोर्ट यहाँ पर देगा, ठीक है। और ये जो समिति है इसका नाम है आर एस शर्मा समिति और ये किसकी अध्यक्षता में बनाई गई है? आर एस शर्मा की अध्यक्षता में बनाई गई है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहां पर बन जाएगा एवरीवन। अगला क्वेश्चन है, डिजिटल ऋण में धोखाधड़ी रोकने हेतु आरबीआई के द्वारा किस एक समिति का गठन किया गया है? आरबीआई के द्वारा यहां पर जयंत कुमार दास समिति का गठन किया गया है। जयंत कुमार दास जो है इनकी अध्यक्षता में डिजिटल ऋण में धोखाधड़ी को रोकने हेतु ये अपनी एक रिपोर्ट प्रस्तुत करेंगे। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहां पर बन जाएगा एवरीवन। अगला क्वेश्चन देखिए यहां पर, स्वास्थ्य बीमा उत्पादकों की उपलब्धता जांच हेतु इरडी, जो यहां पर जो बीमा कंपनीज है उनको रेगुलेट करने वाली जो अथॉरिटी है इरडी, किस एक समिति का गठन किया गया है इसके द्वारा? तो ये किया गया है, ऑप्शन नंबर आपका करेक्ट होगा ए, सुभाष चंद्र खूतिया की अध्यक्षता में स्वास्थ्य बीमा उत्पादकों की जांच करने हेतु। इसका मतलब क्या हुआ, जो बीमा कंपनी जो प्रोडक्ट उपलब्ध करवाती हैं उनमें क्या कमी है, क्या सुधार किए जा सकते हैं, उनके रिगार्डिंग क्या यहां पर ग्राहकों को लूटा जा रहा है या फिर कैसी एक बीमा पॉलिसी यहां पर होनी चाहिए, उसके रिगार्डिंग एक समीक्षा रिपोर्ट यहां पर ये देने वाले हैं। किसको? एडी को, ठीक है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहां पर बन जाएगा। अगला क्वेश्चन है यहां पर, देखिए टीआरपी आप सभी को पता है, जो रिपब्लिक जो टीवी है उसके जो अध्यक्ष हैं या फिर उसके जो हेड है उनको भी थोड़े दिन पहले गिरफ्तार किया गया था फॉर टीआरपी के कुछ घोटालों के अंदर, ठीक है। उसके आकलन हेतु किस एक समिति का गठन किया जाएगा, क्योंकि यह बताया गया है कि जो टीआरपी जो है ना, ये किन किन आंकड़ों पर आधारित होनी चाहिए, तो उसके ऊपर यहां पर एक समीक्षा रिपोर्ट प्रस्तुत करेंगे। कौन करेंगे? शशि शेखर वेम्पति। इनकी अध्यक्षता में एक समिति बनाई गई है, सखी यहां पर शशि शेखर वेम्पति समिति। यहां पर यह टीआरपी के आकलन हेतु ये समिति का गठन किया गया है। अगला क्वेश्चन देखिए यहां पर, पंजाब, हरियाणा व उत्तर प्रदेश में पराली जलाने के रोकने हेतु निगरानी समिति, किस एक समिति का गठन किया गया है? तो ये जो समिति है इसका नाम है option number A, Madan B Lokur samiti। ये क्या करेगी, जो स्टेट है, दिल्ली के आसपास के स्टेट है, पंजाब, हरियाणा, उत्तर प्रदेश, जहां पर मैक्सिमम पराली जलाई जाती है, ठीक है, क्योंकि आपको पता है पराली जो है जलाना ही एक जो कम खर्चीला होता है। इसके अलावा अगर पराली को उखाड़ा जाए तो डेफिनेटली वहां पर जो एक्सपेंसेस है वो बढ़ जाते हैं और यहाँ पर किसान उस चीज को नहीं ले पाते। तो बेसिकली यहाँ पर जो पराली है उसको जलाने से रोकने के लिए यहाँ पर ये जो समिति है इसका गठन किया गया है और ये किसकी अध्यक्षता में है? मदन बी लोकूर की अध्यक्षता में इस समिति का गठन किया गया है। अगला देखिए, कोविड नाइन्टीन संबंधी तनावग्रस्त संपत्तियों के समाधान हेतु वित्तीय मापदंडों का सुझाव देने हेतु किस एक समिति का गठन किया गया? यह है केवी कामत समिति। ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट हो गया यहां पर। यह क्या करेगा, कोविड नाइनटीन के दौरान जो तनावग्रस्त संपत्तियां थी, ठीक है, या फिर आप कह सकते हो जो एनपीए है यहां पर नॉन परफॉर्मिंग एसेट जो है, इनके रिगार्डिंग इनके मापदंडों की सुझाव हेतु कि भाई अभी जो लॉकडाउन है वो चल रहा था, लोगों के पास पैसे नहीं है, तो उसके रिगार्डिंग क्या किया जाना चाहिए इन संपत्तियों के साथ, तो उसके ऊपर यहां पर केवी कामत द्वारा एक समीक्षा रिपोर्ट प्रस्तुत किया, किया जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए यहां पर, पश्चिम पश्चिमी घाट। देखिए जो आप जानते हैं भारत का मैप है, जो निचला स्तर है यहां पर, इसके अंदर ये हो गया पूर्वी और ये हो गया पश्चिमी। तो यहां पर इनमें कुछ कुछ इलाके कौन कौन से आते हैं, केरला, कर्नाटका, महाराष्ट्र वाले जो इलाके हैं उनकी हम बात कर रहे हैं, ठीक है। ये किसमें आते हैं, ये पश्चिमी घाट में देखने को मिलते हैं। इनके संरक्षण पर एक रिपोर्ट तैयार करने हेतु किस एक समिति का गठन किया गया है? ये जो समिति है इसका नाम है माधव गाडगिल समिति। और ये क्या करेगा, ये पश्चिमी घाट के संरक्षण, उनके रिजर्वेशन यानी कि उनको प्रोटेक्ट करने के लिए एक रिपोर्ट तैयार करेगा, उसके ऊपर एक समीक्षा रिपोर्ट तैयार करेगा जिससे कि इनको और ज्यादा सुरक्षित बनाया जा सके।
अगला क्वेश्चन है यहाँ पर, राष्ट्रीय जन्म नीति का मसौदा तैयार करना किस एक समिति का गठन किया गया है इसके लिए? तो ये किया गया है, ऑप्शन नंबर आपका करेक्ट है बी, मिहिर शाह समिति। राष्ट्रीय जन्म नीति का मसौदा तैयार करेगी ये समिति और ऑप्शन नंबर बी आपका यहाँ पर राइट आंसर होगा। ये किसकी अध्यक्षता में है? मिहिर शाह की अध्यक्षता में इस रिपोर्ट तैयार किया जाएगा। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर, खाद्य लेबलिंग मानदंडों की समीक्षा के लिए किस एक समिति का गठन किया गया? ये जो समिति है ये है ऑप्शन नंबर आपका करेक्ट है सी, बी शशिकरण समिति। इनकी अध्यक्षता में खाद्य जो लेबलिंग है ये मानदंडों की समीक्षा करने के लिए यहां पर इस समिति का गठन किया गया है। अगला क्वेश्चन है यहां पर, देखिए चुनाव आयोग के द्वारा जनप्रतिनिधि कानून उन्नीस सौ इक्यावन के पुनरीक्षण हेतु किस एक समिति का गठन किया गया है? यह समिति है ऑप्शन नंबर ए आपका करेक्ट होगा, उमेश सिन्हा समिति। उमेश सिन्हा की अध्यक्षता में जो चुनाव आयोग है उसके द्वारा जनप्रतिनिधि जो कानून है उन्नीस सौ इक्यावन उसके ऊपर यहां पर ये पूरी अपनी निगरानी रखेगा, पूरी इसके ऊपर एक समीक्षा रिपोर्ट प्रस्तुत करेगा कि क्या इनमें कुछ चेंजेस किए जाने चाहिए या फिर नहीं किए जाने चाहिए या फिर क्या और बेस्ट ऑप्शंस हो सकते हैं, उसके लिए यहां पर यह समीक्षा रिपोर्ट प्रस्तुत करेगा। अगला क्वेश्चन है, जजों की नई वेतन नीति हेतु। देखिए जो जज होते हैं उनकी एक नई जो वेतन नीति है उसकी समीक्षा के लिए एक रिपोर्ट प्रस्तुत करने वाली है, उसके लिए एक समिति का गठन किया गया है और ये जो समिति है उसका नाम क्या है? राष्ट्रीय न्यायिक वेतन आयोग। और यही क्या करेगा, यही जजों की नई वेतन नीति को यहां पर लागू करने में उनकी एक रिपोर्ट प्रस्तुत करेगा। अगला क्वेश्चन है यहां पर, कृषि अर्थव्यवस्था में सुधार हेतु किस एक समिति का गठन किया गया है? कृषि अर्थव्यवस्था में सुधार करने हेतु कि क्या कुछ और नई टेक्नोलॉजी या फिर किस तरीके से कृषि में जो किसानों की जो आय है उसको बढ़ाया जा सके या फिर कृषि का जो स्तर है उसको बढ़ाया जा सके, उसके लिए यहाँ पर फडणवीस समिति का गठन किया गया है। ऑप्शन नंबर डी आपका करेक्ट होगा। अगला क्वेश्चन देखिए यहाँ पर, टेलीकॉम सेक्टर की समी यहाँ पर समस्याओं के समाधान हेतु किस एक समिति का गठन किया गया है? ये समि ये जो बेसिकली समिति है इसके अंदर सुंदर राजन समिति को यहां पर देखा गया है और सुंदर राजन समिति जो है ये टेलीकॉम सेक्टर की समस्याओं के समाधान हेतु यहां पर एक समीक्षा रिपोर्ट प्रस्तुत करेंगे। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहां पर बन जाएगा एवरीवन। अगला क्वेश्चन देखिए यहां पर, वित्तीय स्थिरता और विकास परिषद हेतु किस एक समिति का गठन किया गया है? बेसिकली फाइनेंशियल स्टेबिलिटी और यहाँ पर जो डेवलपमेंट अथॉरिटी है उसके लिए बेसिकली एक समिति जो है ये उर्जित पटेल जो कि आरबीआई के पूर्व गवर्नर रह चुके हैं, ये एक समीक्षा रिपोर्ट यहाँ पर प्रस्तुत करेंगे। और अगर हम वर्तमान में आरबीआई की गवर्नर की बात करें तो ये कौन है? ये है शशिधर, ये सॉरी, ये है यहाँ पर शशिकांत दास जो कि हमारे आरबीआई के वर्तमान में गवर्नर है। ठीक है, ऑप्शन नंबर ए आपका करेक्ट होगा। अच्छा, उर्जित पटेल की एक बुक आई थी जिसका नाम था ओवरड्राफ्ट। ठीक है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहां पर बन जाएगा। यहां पर ओवरड्राफ्ट जो है ये एक बुक आई थी जो कि यहां पर इनकी बुक थी। अगला क्वेश्चन है यहां पर, वित्तीय समावेश को प्रोत्साहन करने हेतु एक बैंकिंग ढांचे की सिफारिश किस एक समिति का गठन किया गया है? यह है नचिकेत मोर समिति, ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट होगा। अगला क्वेश्चन देखिए यहां पर, सूक्ष्म वित्त क्षेत्र के अध्ययन और उस पर सुझावों हेतु किस एक समिति का गठन किया गया है? ये जो समिति है ये समिति है वाई एच मालेगाम समिति, ऑप्शन नंबर ए आपका करेक्ट होगा। अगला क्वेश्चन देखिए यहां पर, अप्रत्यक्ष कर के लिए, अप्रत्यक्ष कर के लिए किस एक समिति का गठन किया गया है? ये समिति है रेखी समिति, ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट होगा यहां पर। अगला क्वेश्चन है, औद्योगिक लाइसेंसों के लिए, देखिए कुछ उद्योग ऐसे होते हैं जिनको लाइसेंस की आवश्यकता पड़ती है, उसके लिए किस एक समिति का गठन किया गया है? यह समिति है दत्त समिति, ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट होगा। अगला क्वेश्चन है यहां पर, मौद्रिक प्रणालियों के लिए किस एक समिति का गठन किया गया है? मौद्रिक प्रणालियों के लिए ऑप्शन नंबर आपका यहां पर करेक्ट होगा चक्रवर्ती समिति, ऑप्शन नंबर डी आपका करेक्ट होगा। अगला क्वेश्चन देखिए यहां पर, जनसंख्या नीति के लिए किस एक समिति का गठन किया गया है? जनसंख्या नीति के लिए स्वामीनाथन समिति का गठन किया गया है। ये जनसंख्या के ऊपर जो यहाँ पर नीति है उसको बनाएगा, उसके लिए एक रिपोर्ट बनाएगा, उसके लिए कुछ नियम जो कानून है उनके लिए कुछ सुझाव भी यहाँ पर देने वाली है। अगला क्वेश्चन देखिए यहाँ पर क्या है, किसानों की आर्थिक हालत के लिए किस एक समिति का गठन किया गया है? किसानों की आय को कैसे दुगना किया जाए उसके लिए भी यहां पर इस समिति का गठन किया गया है और यह है R S Sharma, R S Sharma समिति है ये। और बेसिकली यही करेगा यहां पर किसानों की आर्थिक हालत को कैसे सुधारा जा सके, कैसे इनको बेटर और यहां पर बढ़ाया जा सके, ठीक है, उसके लिए यहां पर यह रिपोर्ट प्रस्तुत करने वाला है। अगला क्वेश्चन है, अयोध्या विवाद का स्थायी समाधान ढूंढने के लिए एक समिति बनाई गई थी, जिस समिति का यहां पर अध्यक्षता जो है ये की गई थी न्यायमूर्ति एफ एम आई कुली फुली कुलीफुला समिति, ठीक है। ये क्या है? ये समिति अयोध्या के जो विवाद चल रहा था उसको यहां पर कुछ सुझाव है वो यहां पर देने वाली थी। अगला क्वेश्चन है यहां पर, प्रतिभूति घोटाले के लिए किस एक समिति का गठन किया गया था? प्रतिभूति जो घोटाला है उसके लिए यहां पर जानकी रमन समिति जो है, यहां पर जानकी रमन समिति जो है बेसिकली उनके द्वारा यहां पर प्रतिभूति घोटाले को यहां पर समीक्षा की गई थी यहां पर। अगला क्वेश्चन है यहां पर, बेरोजगारी के अनुमान के लिए किस एक समिति का गठन किया गया है? ऑप्शन नंबर ए आपका करेक्ट है यहां पर, दांतेवाला समिति। ये क्या करेगा? ये बेरोजगारी के ऊपर अपनी रिपोर्ट देगा कि देश में कितने परसेंट बेरोजगारी बढ़ रही है, किस सेक्टर की बेरोजगारी है, कितने अनपढ़ लोग हैं, कितने यहां पर पढ़े लोग हैं, उनके रिगार्डिंग यहां पर जो बेरोजगारी है वो किस स्तर पर आ चुकी है, उसके लिए एक समीक्षा रिपोर्ट प्रस्तुत करने वाला है। अगला क्वेश्चन है, औद्योगिक रुग्णता के लिए किस एक समिति का गठन किया गया है? ऑप्शन नंबर सी आपका करेक्ट है यहां पर, गोस्वामी समिति जो है ये औद्योगिक रुग्णता के लिए एक समीक्षा रिपोर्ट प्रस्तुत करेगा। अगला क्वेश्चन है यहां पर, मोटर वाहन कारों में वृद्धि के लिए किस एक समिति का गठन किया गया है? ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट है यहां पर, भूलेलाल समिति। भूरेलाल समिति जो है ये मोटर वाहनों के जो टैक्स है उनके ऊपर किस तरीके से वृद्धि किया जाना चाहिए या फिर बेरोजगारी में और ज्यादा यहां पर वृद्धि हो जाएगी अगर इनके ऊपर यहां पर कुछ टैक्स इंप्लीमेंट किए जाते हैं, और ये किस तरीके से देश के अर्थव्यवस्था पर अपना प्रभाव डालेंगे, उसके ऊपर एक समिति जो है ये भूरेलाल समिति का गठन किया गया था। अगला क्वेश्चन देखिए यहां पर, क्षेत्रीय ग्रामीण बैंकों की पुनर्संरचना यानी कि उनको रिस्ट्रक्चर करने के लिए किस एक समिति का गठन किया गया है? ऑप्शन नंबर ए आपका करेक्ट है यहां पर, भंडारी समिति। ये क्षेत्रीय ग्रामीण जो है उनके अंदर बैंकों का पुनर्स्ट्रक्चर जो है यहां पर पुनर्संरचना या फिर रिस्ट्रक्चर करने के लिए इस समिति का गठन किया गया है। अगला क्वेश्चन देखिए यहां पर, कृषि जोत पर कर के लिए किस एक समिति का गठन किया गया है? ऑप्शन नंबर राज समिति जो है इसको यहां पर गठित किया गया है। ऑप्शन नंबर ए आपका करेक्ट होगा। मुस्लिमों की सामाजिक, आर्थिक और शैक्षणिक स्थिरता का अध्ययन करने हेतु किस एक समिति का गठन किया गया? ऑप्शन नंबर ए आपका करेक्ट है, सच्चर समिति जो है इसका गठन किया गया है। अगला क्वेश्चन देखिए यहां पर, गरीबी मापने का आधार के लिए किस एक समिति का गठन किया गया? यह किया गया है सुरेश तेंदुलकर समिति। ऑप्शन नंबर डी आपका करेक्ट है।
अगला क्वेश्चन देखिए यहां पर क्या है, आबिद हुसैन समिति किससे संबंधित है? ये लघु उद्योग से संबंधित ये समिति जो है वो आपको देखने को मिलती है। अगला क्वेश्चन है, पेट्रोलियम उत्पादकों की मूल्य प्रणाली पर सुझाव के लिए किस एक समिति का गठन किया गया है? देखिए पेट्रोल उत्पादकों जो है यहाँ पर, जैसे कि कुछ गैसेस हो गई, ठीक है, जो आपके सिलेंडर में जो गैसेस हैं उसके रिगार्डिंग है, या फिर डीजल है, या फिर केरोसिन है, ठीक है, ये पेट्रोलियम उत्पाद होते हैं, उनके मूल्य के प्रणाली के जो सुझाव है उनके ऊपर यहाँ पर एक समिति बनाई गई है जिसका नाम है डॉक्टर किरीत एस पारिक समिति। ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट होगा। ये पेट्रोलियम उत्पादकों की मूल्य प्रणाली पर सुझाव देंगे। अगला क्वेश्चन है, कृषि और ग्रामीण विस्तार के लिए किस एक समिति का गठन किया गया? ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट है, बी एस व्यास समिति, और ये कृषि ग्रामीण विस्तार के ऊपर अपनी समीक्षा रिपोर्ट प्रस्तुत करेगा। अगला क्वेश्चन देखिए यहां पर, चीनी उद्योग के लिए किस एक समिति का गठन किया गया? ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट है, यहां पर महाजन समिति, चीनी उद्योग के लिए महाजन समिति का गठन किया गया है। अगला क्वेश्चन देखिए यहां पर, वस्त्र नीति के लिए किस एक समिति का गठन किया गया है? वस्त्र नीति के लिए यहां पर सत्यम समिति का गठन किया गया है। और आज का हमारा इस समिति के रिगार्डिंग आखिरी क्वेश्चन है, हथकरघा के विकास के लिए किस एक समिति का गठन किया गया? ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट है, मीरा सेठ समिति जो है इसको यहां पर हथकरघा के विकास के लिए यहां पर अपनी समीक्षा रिपोर्ट प्रस्तुत करने के लिए इस समिति का गठन किया गया है। So everyone, thank you everyone, आपका इतना प्यार है, इतना सपोर्ट है। आप अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करें और वीडियो को शेयर करना बिल्कुल भी नहीं भूलें। वीडियो को हम 500 लाइक का टारगेट रखते हैं। अगर आप ऐसे ही 500 लाइक अचीव करते हैं तो हम डेली बेसिस पे टॉपिक वाइज वीडियो जो है वो आप लोगों के लिए मैं लेके आने वाला हूं। तो आप जरूर इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। Thank you everyone, bye guys.